ऑस्कर साला कौन थे? 1910 में जर्मनी में संगीत में स्वाभाविक प्रतिभा रखने वाले माता-पिता के घर जन्मे साला ने अपनी किशोरावस्था में violin और पियानो जैसे वाद्ययंत्रों के लिए रचनाएं और गीत बनाना शुरू किया। गूगल ने 112वीं जयंती पर वन मैन ऑर्केस्ट्रा ऑस्कर साला का सम्मान किया। गूगल 18 जुलाई को एक विशेष गूगल डूडल के साथ नवोन्मेषी इलेक्ट्रॉनिक संगीतकार और जर्मन भौतिक विज्ञानी ऑस्कर साला का 112वां जन्मदिन मना रहा है, जो उन्हें संगीत रचना और नए उपकरणों को विकसित करते हुए दिखाता है। मिश्रण ट्रॉटोनियम नामक संगीत वाद्ययंत्र पर ध्वनि प्रभाव पैदा करने के लिए बड़े पैमाने पर पहचाने जाने वाले साला ने रोजमेरी उन्नीस सौ उनसठ और द बर्ड्स उन्नीस सौ बासठ जैसे संगीतमय टुकड़ों के साथ टेलीविज़न, रेडियो और फिल्म की दुनिया को विद्युतीकृत किया। जब साला ने पहली बार ट्रॉटोनियम नामक एक उपकरण के बारे में सुना, तो वह तानवाला संभावनाओं और उस उपकरण की पेशकश की तकनीक से मोहित हो गया। उनका जीवन मिशन ट्रॉटोनियम में महारत हासिल करना और इसे और विकसित करना बन गया, जिसने स्कूल में भौतिकी और रचना में उनके अध्ययन को प्रेरित किया। इस नए फोकस ने साला को अपना खुद का उपकरण विकसित करने के लिए प्रेरित किया, जिसे मिश्रण ट्रॉटोनियम कहा जाता है। एक संगीतकार और एक इलेक्ट्रो इंजीनियर के रूप में अपनी शिक्षा के साथ उन्होंने इलेक्ट्रॉनिक संगीत बनाया जिसने उनकी शैली को दूसरों से अलग कर दिया। मिश्रण ट्रॉटोनियम की वास्तुकला इतनी अनूठी है कि यह एक साथ कई ध्वनियों या आवाज़ों को चलाने में सक्षम थी। साला को उनके काम के लिए कई पुरस्कार मिले, उन्होंने कई साक्षात्कार दिए, कई कलाकारों से मिले और उन्हें रेडियो प्रसारण और फिल्मों में सम्मानित किया गया। उन्नीस सौ पंचानवे में उन्होंने अपने मूल मिश्रण ट्रॉटोनियम को समकालीन प्रौद्योगिकी के लिए जर्मन संग्रहालय को दान कर दिया।